Ayodhya के सरयू नदी में पगड़ी उतारने के बाद डिप्टी सीएम samrat choudhary अब सीएम हाउस जाकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात किए हैं। तो देखिए ये तस्वीरें निकलकर सामने आ चुकी हैं। चूंकि इससे पहले samrat choudhary ayodhya जाते हैं पूरे काफिला तामझाम के साथ, कई लोगों के साथ, कई भारतीय जनता पार्टी के कोटे के जो मंत्री होते हैं वह उनके साथ Ayodhya जाते हैं और Ayodhya जाकर वो अपनी पगड़ी को श्री राम के चरणों में समर्पित कर देते हैं और समर्पित करने के बाद वहां से प्रसाद और अंगवस्त्र लेकर सीएम हाउस पहुंच चुके हैं। देखिए इससे पहले की तस्वीरें यह थी कि samrat choudhary पहली दफा Ayodhya में मुंडन कराने के बाद भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय पहुंचे थे। कार्यालय में भव्य तरीके से उनका स्वागत किया गया था, महिला मोर्चा की ओर से अभिनंदन किया गया था और अब deputy CM samrat choudhary CM house पहुंचकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को अंगवस्त्र दिए हैं, प्रसाद दिए हैं। देखिए आपको तस्वीरों में नीचे टेबल पर प्रसाद नजर आ रहा होगा, साथ ही साथ मुख्यमंत्री के कंधे पर आपको अंगवस्त्र भी नजर आ रहा होगा और साथ में डिप्टी सीएम samrat choudhary नजर आ रहे होंगे, बिहार सरकार के मंत्री अशोक चौधरी नजर आ रहे होंगे, साथ ही साथ राज्यसभा सांसद संजय झा नजर आ रहे होंगे, मंत्री नीरज बबलू नजर आ रहे होंगे, समेत कई मंत्री कल देर शाम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात की है। तो देखिए पहली दफा Ayodhya में मुंडन कराने के बाद, Ayodhya में पगड़ी खोलने के बाद samrat choudhary अब सीएम नीतीश कुमार से मुलाकात की है। तो देखिए तस्वीरें कल के निकलकर सामने आ रही है, क्योंकि samrat choudhary ने यह प्रण लिया था मुरेठा बांधने के साथ ही कि जब तक सीएम नीतीश को हम गद्दी से नहीं उतारते हैं तब तक हम मुरेठा नहीं खोलेंगे। और हालांकि उनका कहना है कि अब हमने सीएम नीतीश को उतार दिया था, उन्होंने इस्तीफा दे दिया था, हमारा मकसद महागठबंधन में सीएम नीतीश को उतारना था। तो देखिए महागठबंधन में इस्तीफा दे दी गई थी, सीएम नीतीश कुमार ने इस्तीफा दे दिया था और उसके साथ ही samrat choudhary का कहना है कि उनका प्रण जो है वह पूरा हो गया था। हालांकि उसके बाद लोकसभा चुनाव चल रही थी और ऐसे में काफी व्यस्तता की वजह से वह पगड़ी नहीं खोल पा रहे थे और ऐसे में उन्होंने कुछ दिन पहले, विगत दिनों पहले Ayodhya जाते हैं, Ayodhya में जाकर श्री राम के चरणों में अपने पगड़ी को समर्पित कर देते हैं। और उसके बाद की तस्वीरें देखिए, पहली दफा सीएम नीतीश कुमार से samrat choudhary ने पगड़ी खोलने के बाद मुलाकात की है, उन्हें अंगवस्त्र भेंट किए हैं, उन्हें Ayodhya का श्री राम का भगवान का प्रसाद भी जो है वह भेंट किया गया है। तो देखिए तस्वीरें सीएम हाउस के अंदर की हैं, जहां मुलाकात हुई है, जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार नजर आ रहे होंगे, बिहार सरकार के मंत्री अशोक चौधरी नजर आ रहे होंगे, नीरज बबलू नजर आ रहे होंगे, साथ ही साथ राज्यसभा सांसद संजय झा, deputy cm samrat choudhary समेत कई नेता आपको तस्वीरों में नजर आ रहे होंगे। तो देखिए पगड़ी खोलने के बाद पहली बार मुलाकात CM Nitish Kumar और deputy CM samrat choudhary की हुई है। हालांकि इस चीज को लेकर आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। तब तक के तमाम हर अपडेट को देखते रहने के लिए The India Top देखते रहे। धन्यवाद।